क्या होती है आपकी गलती? क्यों नहीं आती है आपको cake की बहुत सारे ऑर्डर? तो hello everyone, welcome to Spandan's cake world. आज के वीडियो में आज हम इस टॉपिक पर बात करेंगे और उसके साथ ही बनाएंगे आसानी से ब्यूटीफुल Doll Cake. तो चलिए बनाते हैं 1.5 kg का Doll Cake, यानी कि Dedh kilo का Doll Cake हमें बनाना है। ये 8 इंच का मोल्ड है। 8 इंच के मोल्ड पे 400 ग्राम होममेड प्रीमिक्स से स्पंज बना है और जो कटोरी में स्पंज है वो 200 ग्राम प्रीमिक्स में स्पंज बना है। ऊपर का पार्ट स्पंज से निकाल के इसको कट कर लेते हैं अच्छे से। 3 लेयर्स में बनाना है। ये 8 इंच का cake स्पंज है, तो इसके लिए हमारा ये 10 इंच का cake बोर्ड हमें लेना है। ये एमडीएफ का बोर्ड है। बटरस्कॉच फ्लेवर का cake हमें बनाना है। जैसे हम हमेशा cake की क्रम कोट करते हैं वैसे ही हमें आज भी ये cake को क्रम कोट करेंगे। शुगर सिरप में थोड़ा सा कंडेंस मिल्क मिला के इसमें cake स्पंज को सोक करना है। फिर क्रीम देके अच्छे से क्रीम को स्प्रेड करेंगे जो cake स्पंज के ऊपर। फिर हमारा जो बटरस्कॉच का क्रॉस आता है वो क्रॉस देकर क्रीम के ऊपर अच्छे से स्प्रेड करेंगे। क्रॉस के ऊपर फिर हम जो व्हाइट चोको चिप्स है वो व्हाइट चोको चिप्स को अच्छे से भर भर के अच्छे टेस्ट के लिए देना है। फिर तीनों लेयर को ऐसे फीलिंग्स दे के फ्रिज में स्टोर कर देंगे और दूसरा स्पंज जो कटोरी में बना है उसको भी सेम प्रोसेस से क्रम कोट करके फ्रिज में स्टोर करना है। फ्रेंड्स, आप सब सोच रहे होंगे कि मैं ये कटोरी में cake स्पंज क्यों बेक किया हूँ, क्योंकि मुझे कटोरी में जो cake स्पंज बना के डॉल बनाना, जो डॉल का cake बनाना अच्छा लगता है। वो जो Doll Cake का टीन है उसमें थोड़ी सी लग जाती है साइड में, इसलिए अच्छा नहीं लगता। ये से कटोरी में आप कभी ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा बनती है और कोई परेशानी नहीं होती है और बहुत जल्दी भी फिनिशिंग होती है। कभी ट्राई कीजिए। फ्रेंड्स, जब आपके पास कोई भी एक कस्टमर आते हैं ऑर्डर देने को, आप हमेशा ये दिमाग में रखें कि ये कस्टमर नेक्स्ट टाइम जैसे मेरे ही पास आएगा। यही सोच रख के कस्टमर के साथ अच्छे से बात करें और आप पहले अपने मार्जिन के बारे में मत सोचिए कि मुझे इस कस्टमर से एक बार में ज़्यादा पैसा पाना है। फ्रेंड्स, इसका मतलब मैं ये नहीं कहती हूँ कि आप अपना मार्जिन ना निकालें cake में से। मार्जिन बिल्कुल निकालोगे, लेकिन ज़्यादा मार्जिन की चक्कर में आप ये गलती कर देते हैं कि टेस्ट जो cake का आप टेस्टी cake बनाते नहीं हैं। अगर cake टेस्ट नहीं होगा तो कोई भी कस्टमर दोबारा आपके पास नहीं आएंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये जो cake का बिजनेस है ये है कस्टमर टू कस्टमर का व्यापार है। अगर हमारे एक कस्टमर हैप्पी हुए तो वो पांच कस्टमर आपको ज़रूर देंगे। कहीं पाँच रुपया आपका ज़्यादा चला गया तो कहीं से दस रुपया ज़रूर आपको मिलेगा। ये तो बिजनेस में चलता रहता है, तो क्यों ना हम पाँच दस रुपया ज़्यादा cake पे लगा के अच्छा टेस्ट बना के कस्टमर को अपने ओर ना लाए। और अगर आप ज़्यादा कुछ cake में ऐड करना चाहते हैं तो कस्टमर के साथ खुल के बात करें, प्राइस कितना होगा cake का। सभी कस्टमर तो एक जैसे नहीं है ना, जो प्राइस को लेके पटपट करते हैं। कोई कोई कस्टमर ऐसे भी हैं कि प्राइस जो लेना है लो, लेकिन cake का टेस्ट अच्छा होना चाहिए। इसलिए हमेशा cake का ज़्यादा ऑर्डर पाने के लिए पहला ट्रिक है टेस्टी cake बनाना है। अगर टेस्ट अच्छा है तो डिज़ाइन जैसे भी हो वो चल जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स टू डी नोजल से पिंक कलर की क्रीम बना के ऐसे रोजेट्स बना रही हूँ। ये जो हमारे डॉल की ड्रेस बन रही है। फ्रेंड्स, ये एक मेरे न्यू कस्टमर थे, ये बहुत दूर से आए थे मेरे से cake लेने को और इनको ये जो cake बहुत अच्छा लगा। ये मेरी ही बनाई हुई एक डिज़ाइन था, बहुत पुराना डिज़ाइन था ये, जो जब मैं नया नया cake बनाती थी तब मैं ये डिज़ाइन बनाई थी, पिक्चर सेंड किया था, उसमें वो एक यही डिज़ाइन सिलेक्ट किए थे और इसमें थोड़ा सा चेंजेस वो लाए थे कि उनको जो पर्पल कलर का ड्रिपिंग वो cake में था उनको येलो ड्रिपिंग चाहिए था और येलो क्रीम भी चाहिए था जो बटम लेयर की cake में डिजाइन था। फ्रेंड्स, अगर आपको और ज़्यादा जो Doll cake का डिज़ाइन चाहिए तो मेरी इस चैनल पर बहुत सारे Doll cake design जो मैं बना के अपने चैनल पर शेयर किया हूँ, जाकर आप चैनल पर देख लीजिए। बहुत अच्छा अच्छा डिज़ाइन है चैनल पर। और अगर आप Cake Business Grow करना चाहते हैं, Cake Business Start करना चाहते हैं, होम बेकर बनना चाहते हैं, अपने घर से Cake Business Start करना चाहते हैं, तो इस सारे टॉपिक पर मैं अपने चैनल पर बहुत सारे वीडियो बना के शेयर किया हूँ। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हूँ, अगर आपको वो वीडियो देखना ज़रूरी है, आप अभी तक वो वीडियो नहीं देखे हैं तो जाकर चैनल पर देखिएगा, बहुत हेल्पफुल होगा आपके लिए वो वीडियो।
फ्रेंड्स, अब बात करते हैं Doll cake का प्राइस आप कैसे निकालोगे। आप जो भी प्राइस रखे हैं एक किलो cake का फ्लेवर के अकॉर्डिंग वो प्राइस प्लस आप मेरे जैसे अगर व्हाइट चोको चिप्स और जो कंडेंस मिल्क ऐड कर रहे हैं उसका एक प्राइस, और आपका ये जो डॉल है डॉल टपर, इसका प्राइस ऐड करके आपको cake का प्राइस निकालना है। मैं यहाँ पर Dedh kilo cake को एट हंड्रेड रुपीज चार्ज किया था और कस्टमर भी बहुत अच्छे थे। वो Cake price को लेके कुछ बार्गेनिंग ना करके वो मुझे फुल प्राइस दे दिए थे। और फ्रेंड्स, अगर आज का वीडियो, आज का ये डिज़ाइन आप सबको अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स में बताइएगा आज का ये वीडियो आप सबको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.